जागरुकता वीडियो के माध्यम से सेंट पीटर्स के कॉलेज के छात्र दे रहे हैं पर्यावरन बचाओ का संदेश पर्यावरन दिवस के अफसर पर कॉलेज के छात्रों ने एक जागरुकता संदेश पनाया है जिसमें छात्रों लोगों को प्लास्टिक का प्रियोगना करने का संदेश देते हुए देखे जा सकते हैं छात्रों के इस प्रयास की सेंट पीटर कॉलेज के प्रिथाना चारे ने सरहाना की पर्यावरन को लेकर पर्यावरन सर्रक्षक पर्यावरन प्रेमी वज्याकरुक नागरिक हमेशा पर्यावरन सर्रक्षन को लेकर नए नए कारे करती रहते हैं जिससे किसी भी तरह से पर्यावरन को सुरक्षित रख कर मानद जीवन को सुरक्षित रखा जा सके शेहर की भी बात करें तो शेहर में भी कई संस्थाएं पर्यावरन सा रक्षन को लेकर कारे कर रही हैं इसके साथ नगर निगम की ओर से भी प्लास्टिक खताओ पर्यावरन बचाओ जैसे अभ्यान चलाए जा चुके हैं पर्यावरन दिवस के अफसर पर सैंट पीटर स्कॉलेज के छातों ने भी अपनी चिंता को एक वीडियो के माध्यम से व्यक्त किया है जिसमें छात प्लास्टिक के प्रयोग से पर्यावरन को हो रहे गंभी नुक्सान को दिखा रहे हैं इसके साथ इस वीडियो में यह भी सं प्लास्टिक प्रयोग को बंद करना चाहिए जिससे हम अपने इन्वार्मेंट को सुरक्षित रख सकें और आने वाली पीडिक को सुरक्षित वा स्वस्त जीवन दे सकें छातों ने प्लास्टिक के प्रयोग से होने वाले निकसान को भी बड़ी ही खुबसूरती से वीडियो के माध्यम से लोगों को बताना है कि प्लास्टिक कितना नुकसान हमारे इन्वारिमेंट को पहुंचाता है और इसका प्रयोग हमारे लिए भी हानिकारक हो रहा है छात्रों ने परियावर्ण को ध्यान में रखते हो इस विशेश जागरुकता वीडियो को बनाया है जिसको ल प्रयास है और उनको उमीद है कि लोग भी छात्रों की इस अफिल को मान कर प्लास्टिक का प्रयोग को कम से कम करेंगे